ग्री मंत्री अमिश शाह ने लोकसभा में नागरिक्ता चंशोधन बिल को पेश किया। भारी हंगामे के बीच जब बिल पेश हुआ तो विपक्ष की ओर से इस पर मतदान की मांग भी की गए। जब वोटिंग हुई तो बिल पेश करने के पक्ष में 293 और विरोध में 82 सडक से शुरू हुआ सिटीजन अमेंडमेंट बिल का संग्राम संसद तक पहुँच चुका है। जोरदार बहस के साथ ग्री मंत्री अमिश शाह ने बिल को संसद में पेश किया। बिल के पहलूओ को भी समझाया। साथ ही विपक्ष को ये भी समझाया कि आज इस बिल की ज जरूरत क्यों पड़ी है। जब इसका अजादी मिला तब धर्म के आदार पर विवाजन अगर कॉंग्रेस पार्टी न करती इसके किया जर्म के आदार पर कॉंग्रेस पार्टी ने किया है। विपक्ष पर हमले के साथ केंद्र सरकार विधैक लागू करने के लिए कमर कस रही है। तो दूसरी तरफ लोगसभा में कमजोर इस्तिती में रहने के बावजूर विपक्ष केंद्र सरकार के पैसले पर सवाल खड़ी कर रहा है। हम इसलिए मुकालिफत कर रहे हैं क्योंकि ये फंडमेंटल राइट्स को वाइलेट करता है। आर्विट्री नेचर है। शायराबानों में और नव्तेज जोहरन से जिकर है। तीसरा सर वो माई केशना भारती है। चौता हमारे मुलक में सिटिजन्शिप का कॉंसिट सिंगल है। और आप ये बिल लाकर सर्बनन सोनावाल सुप्रीम कोर्ट केस का वाइलेशन कर रहे है। पाचवा सर चक्मा को हमने सुप्रीम कोर्ट का केस है। सुप्रीम कोर्ट का केस है कि चक्मा केस में चक्मा को अरुनाचल परदेश तो रहने की जाते हैं बगार आईल फर्गमेट के। आखरी पॉइंट मैं आप से हाथ जोड़ के अपील कर रहा हूं कि इस मुलक में इसे खानून से बचा लीजिए। सिटिजन्सिप एमेंडमेंट बिल जो है वो बाबा साहब भीमराव अमबेट करके द्वारा बनाये गए सम्विधान को खतम करने की योजना है। अभी हम निवलें CAB के खिलाफ है समाजवादी पार्टी और हर कीमत पर समाजवादी पार्टी इसका ब्रोथ करेगी। विपक्ष बिल के बहाने सत्तधारी पार्टी पर हमलावर है तो बीजेपी इस बिल के फाइदे गिना रही है। जबकि दूसरी तरफ असम में बिल के खिलाफ जबरदस आवाजे उच रही हैं। लोग सड़क पर हैं और बिल के खिलाफ मोर्चा बंदी कर रहे हैं। ऐसे में ये जानना भी जरूरी हो जाता है कि सिटीजन अमेंडमेंट बिल से बदलाव क्या क्या होगा। इस बिल के जरीए नागरिक्ता देने से जुड़े नियमों में बदलाव किया जाएगा। बिल पास होने से बांगलादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आये हिंदूों को भारत की नागरिक्ता मिल सकेगी। बिल में संशोधन से सिख, बौध, जैन, पार्सी और इसाईयों को भी भारतीय नागरिक्ता मिलने का रास्ता साफ हो चाएगा। इसके अलावा बिना वैद दस्तावेजों के भारत की नागरिक्ता मिलने में आसानी होगी। पहले भारत की नागरिक्ता के लिए 11 साल देश में रहना जरूरी था जबकि बिल में संशोधन करके शरनातियों के लिए निवास अवधी घटा कर 6 साल की गई है सांसदो वाली बीजेपी के लिए लोकसभा से इस बिल को निकालना कोई मुश्किल का काम नहीं था लेकिन राज्य सभा में अभी भी बीजेपी की लिए अगनी परिक्षा है क्योंकि विपक्ष के साथ साथ सरकार के साथियों का रुख भी बदला हुआ है अकाली दल, जेडियों और हाली में पाला बदलने वाली शियोसीना ने अपने पत्ते अभी तक नहीं खोले है दूसरी तरफ विल्क्य विरोध में असम में लोग आवाज बुलंद कर रहे हैं असम के 18 संगठनों ने पूरे राज्य को बंद रखने की तयारी कर ली है और बीजेपी शासित इस सुबे में पार्टी भी इसके कई प्रावधानों से इत्तफास नहीं रखती अब देखना बड़ा दल्चस्प होगा कि नागरिक्ता को लेकर शिरू हुआ घमासान कहां जाकर हात्म दोगा है ब्योरर रिपोर्ट आर नाइंटीन